अरे हट सामने से इसकी इतनी हिम्मत मुझे हाथ दिखा के रोक रहा है यह पताती हूँ इसको अवे ओ, तेरे बाप की रोड है जो मुझे हाथ दिखा के रोक रहा है जो आप किस तरीके से बात कर रही है और आपको देख नहीं रहा है उस अंध्य आदमी की help कर रहा रोट वास करने में और इस चक्कर में मुझे इंटर्व्यू के लिए लेट हो रहा है उसका क्या? विसे भी तुम जैसे गवारों के दिमाग में ये सब बाते कहां पढ़ेंगी? काम धंदा तो कुछ होता नहीं है बस लोफरों की तरह रोट पर गुमा लो तुम लोगों को आपको तमीज नहीं है क्या बात करने की? या फिर आप सब से ऐसे बतमीज से बात करती हैं तो तु मुझे सिखाएगा कि मुझे किस से कैसे बात करनी चाहिए? इतनी उकात है तेरी? वैसे भी मैं तुम जैसे लोगों के मुह नहीं लगती। इंटर्व्यू के लिए लेट हो रहा है मुझे कुई नहीं, आप चलो करते हैं एलो सर्, आप थोड़ी दर यहां वेट रहें तो कहां पर जाना है? अब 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 आए नहीं है, उनकी रस्ते में कार खराब हो गई थी और कुछ इशू हो गया था, इसलिए वो लेट है आप थोड़ी दर यहां वेट करो, मुझे अब आएंगे तो मैं आपको बिलागे ओके सर्, थेंक्यू आप आज यह सरी इंटर्व्यू के लिए बला रहे हैं तो तो तुम यहां इंटर्विक ले आने वाली थी तो आप इस कंपनी की बॉस है सर, I'm really sorry, सुबा जो भी हुआ उसके लिए I'm sorry sir तेखो मेरे सामने यह जूटा दिखावा करने की कोई ज़रत नहीं है तुमारी असले तो मैं कुछ देर पहले ही देख चुटाओं और वैसे भी तुम्हें यह जॉब तो मिलने नहीं वाली है क्योंकि तुम जैसे बत्तमीज लोग मुझे इस कंपनी में नहीं चाहिए sir, please मेरी बात सुनिये sir देखो, मैं तुम्हें बहुत प्यार से आसे जाने कले बोल रहा हूँ पर मुझे लगता नहीं कि तुम्हें प्यार से बोलीए चीज़े समझ आती क्योंकि बत्तमीज जो तो रॉलीफ झाल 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 झाल